और ये सोचा जा रहा है कि भारत के साथ दोबारा से जो है एक बार फिर भारत के साथ जो है ट्रेड ओपन की जाए,
हमेशा ही ऐसे ही डिस्टेबल रहा है ये मुल्क, ऐसे ही डिस्टेबल रहेगा। कोई इंसान के बच्चों का कब मुल्क है नहीं है ये बुनियादी तौर पे। ना सोचना समझना, हमें सिर्फ हम अपनी एक बोटी के लिए दूसरे की भैंस ज़बह करने के हर वक्त तैयार रहते हैं।
अब डॉक्टर जयशंकर जो है वो जिसे वो कहते हैं ना ब्रांड India को एक डिफरेंट तरीके से मार्केट कर रहे हैं।
कोई भी ऐसी चीज़ हुई या किसी ने हमारी तरफ मैली आंख से देखने की कोशिश की तो उसकी मैली आंख निकाल देंगे।
ट्रेड की जाए। और ये और बात है कि अभी तक भारत की तरफ से कोई बातचीत नहीं की गई है पाकिस्तान में, मगर ये बात अब शुरू हो गई है। देखने वाली बात ये है कि क्या भारत इस बार मान जाएगा, क्या भारत से इस बार कोई पॉजिटिव रिस्पांस पाकिस्तान को मिलेगा।
आपकी मईशत भी कमज़ोर, आपके पास उस तरह से ताकत भी नहीं है। मईशत होगी तो ताकत होगी ना, तो India की मईशत है, मईशत के साथ ताकत होती है।
India अपना जो रोल है उसने India ने अपना रोल बढ़ा लिया हुआ है।
कि पाकिस्तान की तरफ से अब ये सोचा जा रहा है कि ट्रेड की जाए, यानी पाकिस्तान इसका मतलब है पैसा मांगते मांगते थक चुका है।
जिनके साथ फ्रेंडली रिलेशंस हमेशा से हुआ करते थे, बरादराना ताल्लुकात मुस्लिम उम्मा, उसके साथ भी जो आपके रिलेशंस हैं वो ऐसे हैं, तो ये सिर्फ खाली खुली बातें हैं।
The question is that Pakistan's complete silence, इतनी ज़्यादा साइलेंस है पाकिस्तान की कि मुझे तो इस चीज़ से बड़ी हैरानगी होती है कभी।
इकोनॉमी इम्प्रूव करनी है आपने, इकोनॉमी इम्प्रूव करनी है आपने, मैनेजमेंट इम्प्रूव करनी है आपने, टैक्स कलेक्शन इम्प्रूव करनी है।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों, पाकिस्तान के नए फॉरेन मिनिस्टर इसहाक डार, उन्होंने एक बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान को जल्द से जल्द भारत के साथ जो ट्रेड रुकी हुई है उसको दोबारा से शुरू करने की आवश्यकता है। इससे पाकिस्तान का जो पैसा है वो भी कम खर्च होगा और सस्ती चीज़ें पाकिस्तानी आवाम को जो है ना मिल जाएगी। और इसके ऊपर पाकिस्तान का जो मीडिया है वो किस प्रकार से रिएक्ट कर रहा है, किस प्रकार से बातचीत हो रही है, वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो वीडियो पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो जी फॉरेन मिनिस्टर जी आजकल जो पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर हैं इसहाक डार साहब, जी हाँ, उनका कहना ये है इसहाक डार साहब का कि जो गवर्नमेंट है, यानी कि इस वक्त जो गवर्नमेंट एस्टेब्लिश हो चुकी है पाकिस्तान में, वो आपस में बातचीत कर रही है और ये सोचा जा रहा है कि भारत के साथ दोबारा से जो है एक बार फिर भारत के साथ जो है ट्रेड ओपन की जाए। जी हाँ, इसहाक डार साहब ने ये स्टेटमेंट दिया है। साथ इसहाक डार साहब का ये भी कहना है कि पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी जो है वो भी ये चाहती है कि भारत के साथ दोबारा से ट्रेड ओपन हो, भारत के साथ दोबारा से टर्म्स कुछ बेहतर हो, ट्रेड की जाए। और ये और बात है कि अभी तक भारत की तरफ से कोई बातचीत नहीं की गई है पाकिस्तान में, मगर ये बात अब शुरू हो गई है। देखने वाली बात ये है कि क्या भारत इस बार मान जाएगा, क्या भारत से इस बार कोई पॉजिटिव रिस्पांस पाकिस्तान को मिलेगा, क्या दोबारा एक बार ट्रेड ओपन हो सकेगी, क्या एक बार फिर भारत और पाकिस्तान ट्रेड कर सकेंगे, और अगर करेंगे तो कितने दिन चलेगा, उसके बाद कहीं खुदा ना खास्ता फिर तो नहीं दोनों में कोई टेंशन हो जाएगी। ये बहुत सी चीजें हैं जो यकीनन भारत के लिए भी एक सोचने की बात होगी और यकीनन उनको भी इस तरफ बहुत देखना होगा और पाकिस्तान को भी बहुत ख्याल के साथ इस चीज़ को लेकर आगे बढ़ना पड़ेगा। लेकिन बहुत अच्छी बात या पॉजिटिव चीज़ ये है कि पाकिस्तान की तरफ से अब ये सोचा जा रहा है कि ट्रेड की जाए, यानी पाकिस्तान इसका मतलब है अब पैसा मांगते मांगते थक चुका है और चाहे वो आईएमएफ हो, चाहे वो दूसरे बैंक्स हो या समझिए दूसरी कंट्रीज हो, उन सबसे मांगते मांगते यकीनन पाकिस्तान थक गया है। अब कहा यह भी जा रहा है कि आईएमएफ का लोन मिलने के बाद बहुत उम्मीद थी कि कई दूसरी कंट्रीज जिसमें सऊदी अरब और कई गल्फ कंट्रीज और यूरोपियन कंट्रीज है जिससे पाकिस्तान को पैसा मिल सकता था, मगर ऐसा नहीं हुआ। कहा यही जा रहा है कि पाकिस्तान को उसके बाद जो है कोई खास, यानी कि आईएमएफ के बाद कोई खास फायदा या कोई खास होप जो है वो दिखाई नहीं दे रही कि कहीं और से पैसा आएगा। और ये एक अच्छी बात है, यकीनन पाकिस्तान को काम करना चाहिए, ट्रेड ओपन करनी चाहिए, अपनी एनर्जी सेक्टर में काम करना चाहिए ताकि पाकिस्तान के लोग यहाँ पे काम कर सकें, अपने घर चला सकें। ये और बात है कि हर चीज के ऊपर टैक्स पे टैक्स जो है वो लगता चला जा रहा है। अब जो बोरिंग का पानी होता है, यानी जो सरकारी पानी नहीं होता, लोगों ने घरों में या बिल्डिंग्स में जो बोरिंग कराई रख, करा रखी होती है उसके ऊपर भी टैक्स लगा करेगा। जी हाँ, गवर्नमेंट का कहना ये है कि अब जो बोरिंग का पानी होगा उसके ऊपर भी टैक्स लगेगा, यानी उसका भी बिल आया करेगा। उसके साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि प्रॉपर्टी टैक्स जो है वो भी बढ़ा दिए गए हैं। अब चाहे किसी के पास छोटा सा अपार्टमेंट हो या चाहे कोई बहुत बड़े बंगलों में रहता हो, उन सबको ही प्रॉपर्टी टैक्स भी जो है वो अब ज्यादा करके देना पड़ेगा। चले ये प्रॉपर्टी टैक्स वगैरह तक तो सही है और बोरिंग का पानी चले वो भी मान लिया कि ऐसा है कि लोग जो है वो पेमेंट करें, मगर बात सारी ये है जो ये बड़े बड़े लोग बैठे हुए हैं, चाहे वो पार्लियामेंट के अंदर हो, पार्लियामेंट के बाहर हो, चाहे वो फौज के हो, चाहे एजेंसीज के हो, आखिर ये लोग टैक्स कब दें?
पिछले दस साल की भारत की खारजा पॉलिसी देखी जाए तो ऐसे महसूस हो रहा है कि ख़ास तौर पर पिछले पाँच सालों के अंदर भारत के जो मिनिस्टर फॉर एक्सटर्नल अफेयर है डॉक्टर जयशंकर, ज़्यादातर उनका जो वक्त है वो वेस्ट को लेक्चर देने में गुजर जाता है और वो बड़ी टफ लाइन लेते हैं। आज मैं एक उनका इंटरव्यू देख रहा था जिसमें वो कह रहे थे कि वेस्ट को आदत पड़ गई हुई है कि वो प्लेयर भी होता है, वो अंपायर भी होता है और वही जीत जाता है। सो इट मीन्स कि वो जिस वेस्ट के दोस्त हैं, जिस अमेरिका के, जिस यूरोप के वो दोस्त हैं, उन्हीं को क्रिटिसाइज कर रहे हैं। इसकी क्या वजह है? One word, strategic autonomy, one word, India is authoritative now. अब डॉक्टर जयशंकर जो है वो जिसे वो कहते हैं ना ब्रांड इंडिया को एक डिफरेंट तरीके से मार्केट कर रहे हैं। आज मैं देख रहा था कि इंडिया के जो नेवल चीफ हैं वो इंडियन ओशन रीजन के हवाले से बातें कर रहे थे और उन्होंने कहा कि एज ए ग्रेट पावर हमारी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एज ए ग्रेट पावर ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम एक्ट करें। सो India अपना जो रोल है उसने India ने अपना रोल बढ़ा लिया हुआ है। ये दोनों बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। ये this is not come, this is this is as the Indian decision makers if they are talking in two different जिसे कहते हैं ना पोजीशंस में, but they have the same mindset. It means कि India as a state उनकी जो uh, उनका जो uh, जो जो सिस्टम है वो इस तरह सोच रहा है। फॉर एग्जांपल डॉक्टर जयशंकर से बात की गई, वो जी पासपोर्ट के हवाले से, India का पासपोर्ट बहुत तगड़ा है, आप कहते हैं आप चार ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी है, वो कहते हैं क्या फ़र्क पड़ता है, रैंकिंग क्या चीज़ है, हम तो अपने लोगों को देखें कहाँ कहाँ से इवैक्यूएट करते हैं। मिसाल दे रहे होंगे कि क्या अर्जेंटीना का उसका बल्गारिया का पासपोर्ट पासपोर्ट India से तगड़ा है, लेकिन क्या बल्गारिया अपने लोगों को रेड सी से निकाल सकता है? सो ये है वो स्टाइल जो मैं देखता हूँ। और आपको याद होगा थोड़ा अरसा पहले ही जिसे कहते हैं कि रशिया के जो फॉरेन मिनिस्टर लेवरोव हैं, उन्होंने भी कहा था कि I like Jaishankar for asking West to mind your business, जिसमें पर्टिकुलरली वो रशियन ऑयल का तज़किरा करते हैं कि India ने रशियन ऑयल को ख़रीदा despite the fact there was a pressure, उनके ऊपर प्रेशर था लेकिन उन्होंने उस ऑयल को ख़रीदा। सो क्वेश्चन ये है कि ये जो डॉक्टर जयशंकर की जो जो लैंग्वेज है, जिसे वो कहते हैं ना कि इतना असर्टिव होके बोलते हैं, ये ये असर्टिव होना is not an easy way. आप फॉर एग्जांपल, ये मेरा ख्याल है सिंगापुर में वो एक अपनी बुक वाई भारत मैटर्स पर डिस्कशन कर रहे थे, और पाकिस्तान को भी आपको पता है India का India की जो जितनी भी क्लास है, पॉलिटिकल क्लास हो, डिप्लोमेटिक, मिलिट्री, मिलिट्री तो खैर नहीं बोलती, उनका अपना एक आपको पता तरीक़ाकार होता है, उनके अपने चैनल्स होते हैं कम्युनिकेशन बात करने के, आ, लेकिन आ, अब उन्होंने पाकिस्तान को क्या कहा जी, they use terrorism as an instrument of statecraft. Remember for the Pakistani foreign minister.